Hello everyone, I am Dushyant, welcome back to JK Exam Cracker. तो आज हम पढ़ेंगे सेवन्थ ऑफ September के इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS, जो आपके एग्जाम के रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट रहेगा वो आज हम पढ़ेंगे। और, और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे अवेलेबल होगा। और जो हमने पैरालंपिक्स की आपने वीडियो देख ही ली होगी, अगर उसका पीडीएफ चाहिए तो वो आपको ऐप पे अवेलेबल होगा। JK Exam Cracker नाम की हमारी ऐप है। और अगर आपको कोई वर्ल्ड न्यूज़ जाननी है या एग्ज़ाम रिलेटेड कुछ भी जानना है तो आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी है JK Exam Cracker। और अगर आपको कोई क्यूरीज वगैरह कुछ भी हैं तो आप हमारे टेलीग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। और अगर आपको कोई कोर्सेज बाय करनी है अपने JKSSB exam related तो आप हमारे JK Exam Cracker app पे देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं सेवन्थ ऑफ September के इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS। First question है, Lovlina Borgohain named brand ambassador of Samagra Shiksha Abhiyan of which state. ये कहाँ की हैं? ये है, याद रखिएगा, ये कहाँ की हैं? ये हैं असम की। इन्होंने अभी रिसेंटली ब्रॉन्ज मेडल जीता है। इन्होंने रिसेंटली अभी ब्रॉन्ज मेडल जीता है ओलंपिक्स में, जो अभी सिंपल ओलंपिक्स हुए उसमें इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है। और ये असम की है। और ये सिक्स पर्सन है असम की जिनको, सिक्स पर्सन है असम की जिनको अर्जुना अवार्ड, अर्जुना अवार्ड मिला हुआ है, याद रखिएगा। और इन, ये इनके और ये सेकंड बॉक्सर हैं इंडिया के जिन्होंने इंडिया के लिए ब्रॉन्ज मेडल लाया है। पहले, पहले एम सी मैरी कॉम थे और सेकंड ये हैं। और जैसे ही आपको मैंने बताया था कि जो nineteen years old, nineteen years old Avani Lekhara ji हैं जिन्होंने दो मेडल आए हैं पैरालंपिक्स में, एक गोल्ड लाया है, एक ब्रॉन्ज लाया है। जो शूटर हैं उनको भी राजस्थान गवर्नमेंट ने, जो राजस्थान गवर्नमेंट है उन्होंने ब्रांड एम्बेसडर बनाया है बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ अभियान, बेटी बचाओ बेटी पढ़ा पढ़ाओ अभियान का, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम रिलेटेड आपके इंपॉर्टेंट है। इनको बनाया गया है समग्र शिक्षा अभियान में, जो असम की है लवलीना बोरगोहेन जो एक बॉक्सर है, और जो अवनी लेखारा जो शूटर हैं उनको ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ अभियान का राजस्थान का, याद रखिएगा। और इन्होंने सिक्सटी नाइन के जी कैटेगरी में मेडल जीता है टू थाउजेंड ट्वेंटी जो अभी रिसेंटली समर ओलंपिक्स हुए हैं। और इनके साथ जो Tata Institute of Social Science है वो भी इनकी गवर्नमेंट की हेल्प करी है, स्टेट गवर्नमेंट की डिजिटल लर्निंग के लिए। ये इनकी पिक्चर है। नेक्स्ट देखते हैं, who won the twenty one, twenty twenty one Formula F one Dutch Grand Prix. तो किसे मैक्स वेरस्टैपेन ने जीती है, मैक्स वेरस्टैपेन ने जीती है, याद रखिएगा। और ये अभी रिसेंटली काफ़ी टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में उन्होंने काफ़ी ग्रैंड प्रिक्स जीती है। और ये नेदरलैंड में जो हुई थी अभी, इसको आप डच को नेदरलैंड ग्रैंड प्रिक्स भी कह सकते हैं। और ये इस बार थर्टी सिक्स ईयर्स बाद हो रही है, याद रखिएगा, छत्तीस सालों बाद हो रही है। लास्ट में, लास्ट टाइम नाइनटीन एटी फाइव में हुई थी। और इस टाइम ये मैक्स वेरस्टैपेन जीते हैं जो, जो खुद नेदरलैंड के ही हैं, बट इनका जन्म बेल्जियम में हुआ है। और आप देख सकते हैं इन्होंने रिसेंटली कितने मेडल्स जीते हैं, कितनी बार ये जीत चुक जीत चुके हैं। और इस बार टोटल इन्होंने मैक्स वेरस्टैपेन ने टोटल इस बार सात ट्रॉफीज जीती हैं ग्रैंड प्रिक्स की 2000 सिर्फ 21 में। और सेकंड प्लेस इस इसमें जो अभी बेल्जियम डच ग्रैंड प्रिक्स हुआ है, इसमें जो सेकंड प्लेस था वो लुइस हैमिल्टन थे, जो टॉप के प्लेयर माने जाते हैं, जो खुद यूके के हैं और ये टॉप के ग्रैंड फार्मूला वन के रेसर माने जाते हैं। तो आप लिस्ट देख ही सकते हैं, इसका आपको पीडीएफ मिल जाएगा टेलीग्राम पे। नेक्स्ट देखते हैं, Maharashtra government has decided to set up a science city in Pune. It will be named after which person? किसके नाम पे बनाया जाएगा ये साइंस सिटी? ये बनाया जाएगा राजीव गांधी जी के नाम पर। और याद रखिएगा राजीव गांधी जी के जो नाम पर ये बनाया जाएगा पुणे में बनाया जाएगा। इसको भारत भारत रत्न राजीव गांधी साइंस सिटी बनाया जाएगा। पिंपरी में होगा, चिंचनिवास में होगा, चिंचवास में होगा, मुंबई म्यूनसिपल कॉरपोरेशन पुणे के अंडर ये। तो ये यहाँ के मुंबई के सीएम हैं उद्धव ठाकरे जी और गवर्नर हैं भगत सिंह किशोरी जी। और अभी मैं आपको रिसेंटली कुछ फैक्ट बता सकता हूँ। असम गवर्नमेंट ने जो वहाँ का पार्क था Orang national park, Orang national park, इसका नाम चेंज करके, इसका नाम पहले राजीव गांधी ओरांग नेशनल पार्क था, अब इसका नाम सिर्फ ओरांग नेशनल पार्क रखा गया है। और रिसेंटली अभी हमारे जो पीएम थे उन्होंने भी राजीव गांधी खे, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड का नाम चेंज करके सिर्फ उन, उनका नाम चेंज करके मिल, ये ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड रखा गया है। याद रखना इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के रिलेटेड। राजीव गांधी खेल रत्न का अवार्ड ध्यानचंद अवार्ड रखा है। और जो असम का नेशनल पार्क था राजीव गांधी ओरांग नेशनल पार्क, उसको ओरांग नेशनल पार्क बनाया गया है। तो वैसे ही इन्होंने भी, इन्होंने चेंज नहीं किया, इन्होंने बल्कि जो साइंस सिटी का नाम था उसमें महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने उसका नाम भारत रत्न राजीव गांधी साइंस सिटी रख दिया गया है। नेक्स्ट देखते हैं, who has become the quickest Indian fast bowler to take hundred test wicket. किसने किया है? ये किया है जसप्रीत बुमराह जी ने, जो हमारे फेमस क्रिकेटर हैं। तो ये भी क्विकेस्ट इन्होंने किया है, सिर्फ हंड्रेड टेस्ट में इन्होंने ये किया है, जो इनकी ट्वेंटी फोर्थ गेम थी इंडिया के लिए। और ये मतलब अभी जो टेस्ट चल रहे हैं इंग्लैंड में फिफ्थ और फाइनल डे वाले दिन इन्होंने ये हासिल किया है। और बुमराह जी ने लेजेंडरी जो हमारे कपिल देव जो वर्ल्ड कप विनर, कपिल देव हैं जो वर्ल्ड कप विनर हैं, उन, उनके उनका बीट किया। उन, उन्होंने पच्चीस टेस्ट लगाए थे, उनको ट्वेंटी फाइव टेस्ट लगे थे इस चीज़ को हंड्रेड विकेट का मार्क क्रॉस करने में, और इनको सिर्फ चौबीस लगे हैं। और ये ट्वेंटी सेकेंड हैं इंडिया इंडियन लिस्ट में जिन्होंने सबसे ज़्यादा लिए हैं। और इस लिस्ट में हम जो हमारे स्पिन लेजेंड अनिल कुंबले भी हैं। और अब देखते हैं which university top Times World University ranking 2022, ये किसने टॉप किया है? ये टॉप किया है यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड ने।
और यूनिवर्सिटी ऑक्सफोर्ड यूके की है और ये इसने छः लगातार छः सालों में इन्होंने टॉप किया है। और इसके साथ फिर जो दो इंस्टीट्यूशन हैं वो यूनिवर्सिटीज़ हैं वो यूएस की हैं, कैलिफोर्निया और हार्वर्ड यूनिवर्सिटी, जिन्होंने सेकंड और थर्ड प्लेस ली है। इंडिया के इंस्टीट्यूशन भी हैं कुछ, एक बेंगलुरु है जिन्होंने जो थ्री फिफ्टी रैंक लाया है। और उसके बाद I S S और भी देख लेते हैं कौन कौन से I S C Bangalore जिनके बारे में हम पढ़ चुके हैं अभी, Indian Institute of Technology India के जो हैं आई I T रोपड़ भी है इंडिया के, जिनका थ्री फिफ्टी और फोर हंड्रेड के बीच में ब्रैकेट में इनका रैंक है। उसके बाद J S academy higher education research है और आई I T Indore है जो फोर हंड्रेड वन से लेकर फाइव हंड्रेड ब्रैकेट के बीच में है। याद रखिएगा टॉप किसने किया, टॉप किया है यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड ने जो यूके की है। उसके बाद international day of clean air for blue skies is celebrated on which day, किस दिन मनाया जाता है? सेवन सितंबर, यानी कि आज ही मनाया जाता है और ये सेवन सितंबर को मनाया जाता है। इस बार इसकी थीम थी healthy air and healthy planet. और which company launch Kisan store, किस कंपनी ने किसान स्टोर लॉन्च किया? ये किया है अमेजोन ने। देख सकते हैं आप पिक्चर भी हमने लगाई है। किसान स्टोर ने ये अमेजोन ने किसान स्टोर एक लॉन्च किया जहाँ पर किसान जो भी मतलब एग्रीकल्चर को लेके जो भी होती हैं, फर्टिलाइजर्स होते हैं, सीड्स वगैरह, एग्रीकल्चर के इक्विपमेंट्स होते हैं, वो सब कुछ यहाँ पर मिला करेंगे। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है सीड्स, फर्टिलाइज़र, एग्रीकल्चर इक्विपमेंट सब मिला करेंगे। और ये लॉन्च किसने किया है? एग्रीकल्चर जो मिनिस्टर नरेंद्र सिंह तोमर, उन्होंने लॉन्च किया है अमेजोन की, अमेजोन किसान स्टोर। नेक्स्ट देखते हैं Jacques Rogge who pass who passed away recently was the former president of which sports organisation. तो ये किसके थे? आईओसी के थे, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के, जो समर ओलंपिक्स कराते हैं उनके ये फॉर्मर प्रेसिडेंट थे। तो इनका इनके डेथ हुई अभी at the age of seventy nine और इन्होंने 2001 से लेके 2001 से लेके 2013 तक ऐसे प्रेसिडेंट सर्व किया है। और ये एट्थ प्रेसिडेंट थे आईओसी की। आईओसी के हेडक्वार्टर लुसाने स्विट्ज़रलैंड में है और अभी जो अभी प्रेसिडेंट हैं वो थॉमस बैच हैं जो जर्मनी के हैं। नेक्स्ट देखते हैं which country organise first ever joint military exercise shared destiny. जैसे मैंने इसको आपको थोड़े दिन पहले ही आपको पढ़ाया था, ये साउथ चाइना में, ये चाइना चाइना ऑर्गेनाइज कर रही है। इसमें चार फोर कंट्रीज होंगी और ये फर्स्ट टाइम ऐसा हो रहा है कि चार कंट्रीज पार्टिसिपेट कर रही हैं, जिसमें मंगोलिया है, थाईलैंड है, चाइना है और पाकिस्तान है। याद रखिएगा ये, और ये चाइना में होगा, सितंबर में होगा, इसी मंथ होगा और फर्स्ट टाइम ऐसा होगा। ये पीस की पीस एक पीस कीपिंग एक्सरसाइज है, पीस कीपिंग एक्सरसाइज है और इसमें अपनी जो टैक्टिकल ट्रेनिंग है वो भी शेयर किया जाएगी आर्मी की जो भी होती हैं, और यहाँ आर्म फोर्सेस आएंगी। और इसका याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है, शेयर डेस्टिनी है 2021 इसलिए कहा क्योंकि इसी साल सितंबर में हो रहा है, चाइना में हो रहा है, first first ever joint military exercise होगी और अब तक की शायद सबसे बड़ी जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज होगी। और इसमें मतलब यही है कि फ्रेंडली रिलेशन बढ़ाने के लिए ये किया गया है। नेक्स्ट देखते हैं which ship participated in the first maritime partnership exercise with Royal Moroccan Navy. तो I N S तबार है, आईएनएस तबार है जिसको तलवार, जो तलवार क्लास में कहा जाता है जिसको। और ये फोर मंथ के टूर में है यूरोप के, और अभी ये रशिया में डिप्लॉयड है, याद रखिएगा रशिया में डिप्लॉयड है। ये अभी फ्रांस फ्रांस भी जाएगी, रशिया में तो है ही है। और उसके बाद जितने भी मतलब रास्ते में इनको जो भी इनके लिए जो एक्सरसाइज रखी गई है वहाँ पर सब ड्रिल्स वगैरह जो भी होंगी, पानी में जो भी ड्रिल्स वगैरह होंगी वो उसमें पार्टिसिपेट करेंगी। अभी ये अभी ये मोरक्को में जाएंगी, याद रखना मोरक्को में अभी ये एक्सरसाइज होगी। इसके बाद ये इजिप्ट में जाने वाली की जो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका इसी के रिलेटेड है, इजिप्ट में जाएंगे और ये अभी डिप्लॉय किए जाएंगे ये। और इनका जो इजिप्ट में जो इनका ये ये जो बताया है इजिप्ट में जो एक्सरसाइज होगी उसका नाम ब्राइट स्टार रिसेंटली होगा, ब्राइट स्टार होगा, इजिप्ट में होगा ये। और इजिप्ट के जो फेमस टापू है अलेक्जेंडर पोर्ट में होगा ये, याद रखना। ये कहाँ मनाया या कहाँ होगा, ये होगा अलेक्जेंडर पोर्ट में, ठीक है, ये इजिप्ट में होगा, याद रखिएगा इजिप्ट में होगा। ये जैसे इंडिया का अभी मोरक्को से ये शिप है जो आईएनएस तबार जो मोरक्को से होने के बाद ये सिर्फ ये सीधा इजिप्ट जाएगी, जहाँ 21 कंट्रीज मल्टीनेशनल एक्सरसाइज होगी, यहाँ 21 कंट्रीज आएंगी जो मल्टीनेशनल एक्सरसाइज होगी। और इसमें जैसे यूएसए है, यूके है, यूएई है और काफ़ी यूरोप की कंट्रीज़ भी हैं जिसमें पार्टिसिपेट करेंगी। इसमें ड्रिल्स वगैरह होंगी, काफ़ी कुछ होगा। तो अभी याद रखिएगा रशिया में इनको इसको डिप्लॉय किया गया है। अभी यूरोप और अफ्रीका के टूर में है आईएनएस तबार। और रशिया की जो मोरक्को की कैपिटल है वो है रबात, और जो इसकी करेंसी है वो है मोरक्को दिरहम। नेक्स्ट देखते हैं twenty eight Singapore Indian maritime bilateral exercise SIMBEX twenty twenty one will be held at which place. जैसे मैंने आपको थोड़े दिन पहले भी पढ़ाया था, ये है साउथ चाइना सी में होगी। और ये जो होगी ये इसमें इंडिया और सिंगापुर के जो भी रिलेशन मतलब अच्छे करने के लिए ये नेवी की तरफ से जो भी मतलब नेवी की एक्सरसाइज वगैरह होंगी, ड्रिल्स वगैरह होंगी फ्रेंडली रिलेशन के लिए और अच्छे रिलेशन इम्प्रूव करने के लिए और ट्रेनिंग भी अपनी इम्प्रूव करने के लिए, अपने आप को ताकतवर बनाने के लिए इस ये ऑर्गेनाइज़ की गई है। Thank you. Hope करता हूँ आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। और अगर आपको उसका पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे अवेलेबल हो जाएगा और रोज़ रात को आपको नौ बजे वीडियोस अवेलेबल हो जाएंगी जो भी आपके एग्जाम के रिलेटेड इंपॉर्टेंट रहेगा। और अगर आपको इसका वर्ल्ड न्यूज़ जानी है, एग्जाम रिलेटेड कुछ भी जाना है तो आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। JK Exam Cracker नाम का हमारा इंस्टाग्राम अकाउंट है। Thank you so much.